जी नमस्कार दोस्तों, ज्ञानालय में आपका स्वागत है। और हम लोग जो EMRS का पीजीटी का एग्ज़ाम हुआ उसका जो इंग्लिश का जो सेक्शन है उसमें क्या इंग्लिश के क्वेश्चंस पूछे गए हैं उसकी हम लोग जो है आज इस वीडियो में देखेंगे और देखेंगे कि किस तरह के क्वेश्चंस आएंगे। जैसे हम लोगों ने इससे पहले जो पीजीटी का पढ़ा था, प्रिंसिपल का पढ़ा था, मतलब मॉर्निंग शिफ्ट में प्रिंसिपल का हुआ था और शाम को जो है सोलह तारीख को पीजीटी का हुआ था। दोनों के क्वेश्चंस पेपर में इंग्लिश वाले सेक्शन में अभी हम देखेंगे। प्रिंसिपल वाला तो हम लोगों ने देख लिया था, पीजीटी में भी सेम मिलते जुलते क्वेश्चंस पूछे गए हैं, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है पैटर्न को लेके। और आ, कई सारे दो तीन क्वेश्चंस तो ऐसे हैं जो रिपीट हो रहे हैं। तो जो टीजीटी की अभी जिनकी तेईस तारीख और चौबीस तारीख को एग्जामिनेशन है, वो जो चार पेपर हो चुके हैं सोलह और सत्रह को, उनके पूरे ध्यान से हिंदी इंग्लिश जितने भी पोर्शन हैं उनके सिलेबस के मिलते जुलते उनको पढ़ लें, देख लें, बहुत सारे रिपीट उनको मिल सकते हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि क्या पूछा गया था पीजीटी के इंग्लिश वाले सेक्शन में और पता करते हैं कि किस आ, कितने लेवल पे जो है क्या safe score हो सकता है या फिर क्या cut off जा सकती है, कैसा लेवल रहा। एक सौ इकतीसवां क्वेश्चन ये कह रहा है कि choose the option in which following sentence has been changed into passive voice. Passive voice में आपको चेंज करना है, वही कान घुमा के आपको पकड़ना है। सेम क्वेश्चन जो है इसी तरह का एक क्वेश्चन पूछा गया था पीजी उसमें प्रिंसिपल वाले एग्जामिनेशन में भी पहला क्वेश्चन यही था, उनका भी वही था कि उन्होंने भी पैसिव वॉइस पूछा था। तो एक्टिव पैसिव से एक क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और वो सिंपल वाला नहीं पूछा जा रहा है कि बाई लगा के आप चेंज कर दो, थोड़ा सा घुमा के पूछ रहे हैं। His attitude vexes me sometimes. Vex वहाँ भी पूछा गया था, बेक्स की मीनिंग पूछा गया था। बेक्स का मतलब होता है चिंता करने करने वाली बात, कष्टकारी, खिझाने वाली, तंग करने वाली या फिर परेशान करने वाली, इसका मतलब होता है बेक्स। तो बेक्सेस हिज एटीट्यूड, उसका जो रवैया है, उसका जो एटीट्यूड है, vexes me present indefinite tense हुआ है, क्या करता है, परेशान करता है, मी मुझे, समटाइम कभी कभी, समटाइम मतलब कभी कभी उसका जो रवैया है, उसका जो एटीट्यूड है वो मुझे परेशान करता है, मुझे कष्ट देता है, मुझे दुख देता है। इसी को आपको जो है पैसिव वॉइस में चेंज करना है। तो पहली चीज़ आप इसमें कुछ चीज़ें खोजिए। पहला होता है जो ये बेक्स्ड है, ये देखिए समटाइम्स, और कहाँ पे है समटाइम्स, और कहीं पे समटाइम्स है, समटाइम होगा ही होगा भाई, समटाइम हटा थोड़ी ना सकते हो। तो मैं ये कह रहा हूँ कि आप इसको छांटना शुरू करिए, कि हटाना शुरू करिए। देखिए इसमें समटाइम्स नहीं, I am vexed at his attitude, हटा दीजिए इसको, ये नहीं सही है। I am vexed by his attitude, ये भी हटा दीजिए। समटाइम्स यहाँ पे भी है, एक तो ये इसमें समटाइम्स है और एक यहाँ पे है समटाइम्स। तो I am vexed by his attitude sometimes, और यहाँ पे देखिए I am sometimes vexed at his attitude.
ठीक है, तो बताइए इसमें कौन सा राइट आंसर हो जाएगा। असल में ये पिछले वाले में भी ये पूछा गया था, इसी तरह से था कि बाई, हम लोग जानते हैं ना कि जब हम एक्टिव को पैसिव बनाते हैं तो क्या करते हैं, लास्ट में बाई लग जाता है, मतलब के द्वारा किया गया, के द्वारा, के द्वारा आ जाता था, बाई लगा। लेकिन इन्होंने प्रिंसिपल वाले में भी ऐसे पूछा था कि बाई का यूज नहीं होता था, उस तरह का जो है एक्टिव वॉइस पूछा था। और यहाँ पे भी, यहाँ जो लिखा हुआ है his attitude vexes me sometimes, यहाँ पे बाई का यूज नहीं होगा। इसका सही पैसिव वॉइस है I am sometimes, sometime भी यहाँ पे दिया होगा, मैं हूँ, I am मतलब मैं हूँ, समटाइम्स कभी कभी, वेक्स्ड हो जाता हूँ, चिंतित हो जाता हूँ, किस पे, एट his attitude, उसके एटीट्यूड पे, उसके रवैये पे। तो तीसरा इसका राइट आंसर है। अगले पे चलते हैं। यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक दिया गया है। Fill in the blank in the following sentence with the help of given option. ये कह रहा है कि फिल इन द ब्लैंक यानी जो खाली स्थान दिया गया उसको भरिए, फॉलोइंग सेंटेंस को, नीचे दिए गए सेंटेंस को with the help of given option, ये जो चार ऑप्शन दिए गए उसकी मदद से ऑप्शन को आपको भरना है। ये दिया है the train was about to leave, train was about to leave the station when we, यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक दे दिया गया देयर। अब इस पे ना, इस पे अभी कई सारे वीडियो मैंने देखे हैं, इस पे जो है कई सारे आंसर आ रहे हैं सही। कुछ लोग जो होता है रीच्ड को सही मान रहे हैं और कुछ लोग जो है हैड रीच्ड को मान रहे हैं और हैव रीच भी मान रहे हैं। तो इसमें ये समस्या आ रही है ना, जिन्होंने जो लगाया है उसी बेसिस पे अपना इंटरप्रिटेशन कर रहे हैं कि भाई ये सही है। और हो सकता है कि इसमें जो है कुछ जो है हैव रीच या रीच जो में से कोई सही हो जाए, लेकिन इसको एक बार ध्यान से पढ़िए। The train was about to leave, train was मतलब थी, अबाउट मतलब लगभग, टू लीव मतलब छोड़ने वाली थी, क्या स्टेशन से मतलब स्टेशन को छोड़ने वाली थी या स्टेशन से जाने वाली थी। व्हेन मतलब जब, बी देयर जब हम वहाँ पहुँचे तो क्या होगा इसका। चलिए, वुड रीच का मतलब होगा जब हम वहाँ पहुँचेंगे, पहुँच जाएंगे तब छोड़ने वाली थी। रीच मतलब रीच्ड, जब हम वहाँ पहुँचे। Train was about to leave, train छूटने वाली थी स्टेशन से जब हम वहाँ पहुँचे। रीच्ड, हैव रीच्ड जब हम पहुँच चुके, और हैड रीच जब हम पहुँच चुके थे। तो इसका राइट जो सबसे ज़्यादा मैच कर रहा वो होता है रीच, रीच्ड, थर्ड फॉर्म कर दीजिए reached. The train was about to leave मतलब ट्रेन छूटने वाली थी, व्हेन मतलब जब, स्टेशन से, व्हेन we reach there जब हम वहाँ पहुँचे। तो आ, इसमें और भी हो सकता है, लेकिन हम ये मान के चल रहे हैं कि अभी तक तो जो है रीच्ड हो सकता है। अगर अब EMRS वालों के ऊपर है कि इसमें जो है वो किस किस को जो है सही मानते हैं, या हो सकता है कि ये डिलीट करें, उनके ऊपर है। चलिए अगला देखते हैं। डायरेक्शन दिया गया क्वेश्चन नंबर 133 से 135 के लिए, 133 से 35 के लिए फिल इन द ब्लैंक दिया गया, वही चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, इसी में भरना है। 133वां क्वेश्चन ये कह रहा है कि Nitin, Nitin as well as his friend Ramesh Coming to party, कहीं पे पार्टी हो रही होगी, Nitin as well as, Nitin और एज वेल एज मतलब और उसका फ्रेंड, his friend उसका मित्र कौन था, रमेश। अब यहाँ पे फिल इन the blank दे दिया गया, कमिंग टू दी पार्टी। अब यहाँ पे पूछ रहा है कि आर का यूज करोगे, वर का यूज करोगे, have been का प्रयोग करोगे, इज का प्रयोग करोगे। ये कह रहा है Nitin as well as his friend Ramesh. तो वैसे तो दो लोग हो गए, एक तो नितिन हो गया, एक और नितिन का फ्रेंड रमेश हो गया, तो हो गया तो ये प्लूरल। लेकिन ये जो इसका ना, इस सब्जेक्ट से जो ये वाला पहला इसका सब्जेक्ट है, एज वेल एज से पहले वाला जो सब्जेक्ट होता है वो जिस फॉर्म में होता है उसी के बाद उसका वर्ब, हेल्पिंग वर्ब लगता है। अगर सिंगुलर है तो इज लगेगा, प्लूरल है तो आर लगेगा, और पास्ट टेंस में है तो वाज वर लग जाएंगे। तो आर को हटा दीजिए, वर को हटा दीजिए, have been को हटा दीजिए, is is the right answer. Is Nitin as well as his friend Ramesh is coming to the party. कुछ लोग इस पे भी चल रहा है, अभी डिबेट चला रहे हैं, इज नहीं आर होगा। अगर आर होगा तो वर भी हो सकता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि जो है इसमें कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। यहाँ पे कुछ ऐसी बात नहीं कही रही कि प्रेजेंट टेंस में ही हो रहा है या पास्ट में हो रहा है। यहाँ पे हम वर भी लगा सकते हैं। अगर ये आप आर को सही मानोगे तो वर भी सही होगा, लेकिन इसीलिए इसका इज सही। ऐसे ही भी ये जो है एज वेल एज के पहले जो लगता है, जो जिस फॉर्म में सिंगुलर या प्लूरल में होता है उसी में लगता है। तो राइट आंसर आपका इसमें इजी होगा और कुछ नहीं होगा। एक सौ चौंतीसवें पे आ जाइए कि टुडे मतलब आज, the need of common man, आज के समय में जो आम आदमी की नीड मतलब ज़रूरत है वो fill in the blank just bread and butter, मतलब आज के समय में आम आदमी की क्या ज़रूरत है, रोजी रोटी की ज़रूरत है। ब्रेड एंड बटर का मतलब क्या होता है, रोजी रोटी। तो इसमें क्या आएगा, आर आर आएगा, वॉज आएगा, वर आएगा या फिर इज आएगा। यहाँ पे भी सेम चीज़ पूछा गया है कि यहाँ पे कौन सा हेल्पिंग वर्ब पूछा भरा जाएगा इसमें, बताइए बताइए। Need of a common man, need of common man, तो नीड क्या यहाँ पे लिखा है, नीड्स तो लिखा नहीं है, सिंगुलर है, हम्म, नीड्स नहीं लिखा है, नीड है, नीड ऑफ कॉमन मैन। तो नीड अगर कॉमन मैन है, कॉमन मैन सिंगुलर है, तो क्या आना चाहिए, इज आना चाहिए, वॉज आना चाहिए, वर आना चाहिए। तो आज के समय में कह रहा ना, आज वाज भी हो जाता, लेकिन आज की बात हो रही है, तो आज की बात हो रही है तो इज होगा। तो क्या इसमें सही हो जाएगा कि today the need of a common man is just bread and butter. Right answer आपका इज होगा। अगले पे चलते हैं, Mrs Kanwal, Mrs Kanwal fill in the blank principal of this school. Mrs Kanwal, Shrimati Kanwal is हैं, क्या है, प्रिंसिपल हैं, प्रधानाध्यापक हैं किसकी, ऑफ this school, इस विद्यालय की। अब यहाँ पे जो दिया गया ये आर्टिकल से यूज ऑफ आर्टिकल पूछा जा रहा है कि एन प्रिंसिपल हैं, the principal हैं, बस सीधे प्रिंसिपल हैं या फिर ए प्रिंसिपल हैं।
तो प्रिंसिपल, इनका नाम भी दे दिया गया, कनवाल दे दिया गया है, प्रिंसिपल भी दे दिया गया है। तो भाई हम जब लिखते हैं तो द प्रिंसिपल लिखेंगे ना भाई, क्योंकि डेफिनिट है। इनडेफिनिट होता तो ए एन का यूज होता आर्टिकल का। जब कोई चीज़ निश्चित होती है जिसके बारे में हमें पूरा पता होता है, हम निश्चित हो जाते हैं, तो उसमें दा का लगता है। दा सन दा मून ये हम क्यों लगाते हैं भाई, वो निश्चित चीज़ है। लेकिन हमें अगर कोई चीज़ नहीं पता होता कि भाई ये कौन सी चीज़ है, तो हम ए एप्पल एन एप्पल ये इस तरह से लगाना शुरू कर देते हैं, ए एन का यूज कर देते हैं। तो मिसेस कनवाल निश्चित हैं, क्या है वो प्रिंसिपल है, तो आप यहाँ पे दा लगाएंगे। देख लीजिए एक बार भर के आप देख लीजिए, आपको अपने आप पता चलेगा कि हाँ इसी तरह से सेंटेंस बनेगा। Mrs Kanwal is the principal of this school. Mrs Kanwal is an principal कहाँ होता है यार, कभी देखियो इस तरह का सेंटेंस, एन प्रिंसिपल, एन तो आएगा ही नहीं। ये प्रिंसिपल, ये प्रिंसिपल कभी देखो, ये प्रिंसिपल होता है, द प्रिंसिपल होगा। नो आर्टिकल, आर्टिकल तो लगेगा ही लगेगा। तो राइट आंसर आपका यही हो जाएगा क्या, द प्रिंसिपल। अगले पे चलते हैं। अगला क्या कह रहा है कि choose the option in which following words या phrase has been rearranged to form the correct sentence. ये पूरा आपको दे दिया गया है, इसको आपको रीअरेंजमेंट करना है। प्रिंसिपल वाले जो एग्जाम हुआ है EMRS का, उसमें भी रीअरेंजमेंट एक दिया था, तो आपको इसको रीअरेंज करना और बताइए इसमें क्या होगा, बताइए। तो इसको देखिए, पहले आप यहाँ पे आइए, एक एक सेंटेंस आप इसमें कहीं सब्जेक्ट खोजिए, आपको सब्जेक्ट की ज़रूरत पड़ेगी, आपको वर्ब की ज़रूरत पड़ेगी, आपको ऑब्जेक्ट की ज़रूरत पड़ेगी। तो पहले आइए having elected, people gave, president, him support, him, या फिर हैविंग इलेक्टेड। हैविंग इलेक्टेड, यहाँ पे आइए, हैविंग इलेक्टेड यहाँ से शुरू कीजिए। हैविंग इलेक्टेड किसको इलेक्ट किए, हिम, क्या इलेक्ट किए, प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट। उसके बाद एक हो गया ये, एक ये हो गया। उसके बाद आ जाइए आप जो है क्या, पीपल, लोगों ने क्या किया, गेव मतलब दिए, क्या दिए, किसे दिए, हिम सपोर्ट। देखिए कुछ मीनिंगफुल बन रहा है कि नहीं। Having elected him president people gave him support. ये कह रहा है कि लोगों ने, लोगों ने क्या किया, उन्होंने राष्ट्रपति चुने जाने के बाद, यानी लोगों ने, लोगों ने राष्ट्रपति चुने जाने के बाद उसे समर्थन दिया।
Having elected him president people gave him support, gave him support. तो इसका राइट क्या बैठ रहा है? इसका राइट बैठ रहा है थ्री, थ्री जो है इसका ऑप्शन सही है। हैविंग इलेक्टेड हिम, उसको चुनने के बाद क्या चुने? प्रेसिडेंट चुनने के बाद पीपल लोगों ने, गेव मतलब दिए, हिम मतलब उसे, सपोर्ट मतलब सपोर्ट। तो राइट आंसर आपका तीसरा हो जाएगा। आप अगले पे आ जाइए। डायरेक्शन दे रहा है कि जो है एक सौ सैंतीस से एक सौ अड़तीस ले के लिए ये है, यहाँ पे भी फिल इन the blank दिया गया, इसको आपको भरना है, सेंटेंस का मीनिंग पूरा कंप्लीट हो जाए। एक सौ सैंतीसवां ये कह रहा है the witness मतलब जो गवाह होगा, बिल, यहाँ पे fill in the blank what I have said, क्या bear up, bear out, bear with या फिर बियर ऑन, क्या हो जाएगा इसमें? The witness bill, witness होगा, क्या होगा? व्हाट मतलब क्या, व्हाट मतलब जो, I have said जो मैं कह चुका हूँ, जो मैं कहा हूँ उसको विटनेस क्या करेगा? बियर करेगा, बियर अप करेगा, बियर आउट करेगा, बियर विथ करेगा, बियर ऑन करेगा, बताइए क्या करेगा? सोच लीजिए, सोच के बताइए, कमेंट करिए। तो बियर अप का मतलब होता है सहन करना, इसका मतलब होता है सहन, तो सब इसी में सब मिलता जुलता मीनिंग सबका यही आता है, सहन करना। उसके बाद आ जाइए बियर आउट। बियर आउट का मतलब होता है सिद्ध करना या पुष्ट करना या पुष्टि करना, पुष्टि करना या फिर समर्थन करना, ये आता है। बियर विथ मतलब क्या हो जाएगा? बियर विथ मतलब धैर्य के साथ सहन करना, इसका मतलब भी सहन करना होता है। बियर विथ मतलब होता है किसी के साथ धैर्य के साथ सहन करना, सहन करना और, और भी मतलब होते हैं। बियर ऑन मतलब, बियर ऑन मतलब जो होता है क्या होता है कि दबा कर रखना या फिर किसी पर असर डालना, प्रभाव डालना, इस तरह से होता है। प्रेरित करना भी मतलब होता है बियर ऑन का। तो इसमें क्या आ जाएगा? विटनेस क्या करेगा? पुष्टि करेगा, क्या करेगा? सहन करेगा। सहन क्यों करेगा भाई गवाह आपकी बात को जो आप कहे वो सहन क्यों करेगा? हम्म, ये भी हटा दीजिए, बियर विथ हटा दीजिए, बियर अप कर हटा दीजिए, बियर आउट सही होगा। समर्थन करेगा बियर आउट, बियर आउट का मतलब समर्थन करेगा, पुष्टि करेगा, क्या करेगा? यानी गवाह जो है, जो साक्षी है, जो विटनेस है, बिल क्या करेगा? बियर आउट करेगा, पुष्टि करेगा, क्या? जो मैंने कहा है, जो मैंने कहा होगा, कोर्ट में कुछ कहा होगा उसी बात को ये कह रहा है। एक सौ अड़तीस पे आ जाइए कि कैन you, क्या तुम, टेल मतलब बता सकते हो, मी मतलब मुझे, how the accident मतलब एक्सीडेंट कैसे हुआ, यही पूछा जा रहा है। कोई आदमी होगा जो पूछ रहा है कि ब-, तुम क्या तुम मुझे बता सकते हो कि एक्सीडेंट कैसे हुआ, तो यहाँ पे आपको ये बताना है, क्या भरोगे इसमें, केम अबाउट एक्सीडेंट कैसे हुआ, came up, came by, came down. अब यहाँ पे ये वाले, ये वाले थोड़े से टफ होते हैं जब यही वाला दे देता है। चलिए लेकिन ठीक है, हम लोग पता लगा लेंगे। कैन यू टेल मी, क्या तुम मुझे बता सकते हो, हाउ एक्सीडेंट, एक्सीडेंट कैसे हुआ, आगे बताओ। केम अबाउट का मतलब होता है, केम अबाउट मतलब होता है घटित होना, के बारे में बताना या होना या घटित होना, ऐसी चीज़ होती है। केम अबाउट मतलब घटित होना, इसका मतलब होता है घटित होना।
आप समझ सकते हो कि घटना हो गई, घटित होना या होना, ये भी कर सकते हो। केम अप का क्या मतलब होता है? केम अप का क्या मतलब होता है? केम अप का मतलब होता है उठाना, चढ़ना, उगना, आना, बढ़ना, इस तरह से होता है came up. Came by, came by का क्या मतलब होता है? केम बाई, केम बाई का मतलब होता है अचानक से। केम बाई मतलब अचानक से कोई मिल गया, अचानक से कोई घटना हो गई उसके लिए। केम डाउन, केम डाउन का मतलब हो गया नीचे आ जाइए, गिर जाइए, इस तरह से होता है। तो क्या इसमें आ जाएगा? केम अबाउट, राइट आंसर होगा केम अबाउट। क्यों? क्योंकि एक बार इसको पूरा आप सेंटेंस बनाइए। कैन यू टेल मी, क्या तुम मुझे बता सकते हो, क्या बता सकते हो कि हाउ मतलब कैसे, एक्सीडेंट केम अबाउट मतलब एक्सीडेंट कैसे घटित हुआ, एक्सीडेंट कैसे हुआ या एक्सीडेंट की घटना कैसे हुई, ये चीज़ आपसे पूछा जा रहा है। बाकी ये सब इसका जो सही मीनिंग इसमें नहीं फिट हो रहे हैं, सिर्फ ये केम अबाउट सही है कि घटित हुआ, कैसे ये घटना हुई, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। फिर अगले पे चलते हैं, एक सौ उनतालीसवां ये कह रहा है कि the troops were order to mobilise. Troops मतलब सेना को, सेना की जो टुकड़ी होती है उसको ट्रूप्स कहते हैं। ट्रूप्स को क्या किया गया, वर मतलब था, ऑर्डर मतलब ऑर्डर आदेश दिया गया था, क्या करने के लिए, टू मोबिलाइज, युद्ध की तैयारी करने के लिए, आगे बढ़ने के लिए ऑर्डर दिया गया था कि भाई आगे बढ़ो, ऑर्डर मतलब धावा बोलो, ये बोला गया था ट्रूप्स को। अब या आपको क्या करना है कि choose the word which is nearly opposite. Nearly opposite आपको विलोम शब्द चुनना है किसका, जो अंडरलाइंड वर्ड है, तो अंडरलाइन मोबिलाइज पे अंडरलाइन है, इसी का विलोम आपको बताना है, अपोजिट वर्ड बताना है। अगला और अंतिम क्वेश्चन इस वीडियो का है, मतलब जो पीजीटी के इंग्लिश का दस ही क्वेश्चन पूछे गए थे तो दस ही ये लास्ट है। ही डिलीवर्ड, उसने डिलीवर किया, क्या स्पीच को डिलीवर्ड किया, स्पीच उसने दिया होगा, विथ मतलब से ग्रेट एप्लोम्ब, एप्लोम्ब के साथ। Which of the following word can be correctly replace the underline word. अब यहाँ पे आपको करेक्टली रिप्लेस करना मतलब सिनोनिम्स आपको बताना किसका, ये अंडरलाइन वर्ड का, एप्लोम का। एप्लोम का मतलब होता है कॉन्फिडेंस के साथ किसी चीज़ को कहना, confident, great, he delivered speech with great aplomb. Aplomb का मतलब होता है कॉन्फिडेंस। तो एक कॉन्फिडेंस आपको जहाँ पे मिल जाए वो लगा दीजिए, अगर नहीं एप्लोम का मतलब है तो भी आप एक बार देखिए अगर आपको मिल जाए। यहाँ पे देखिए डेफिडेंस, डेफिडेंस का उल्टा, ये कॉन्फिडेंस का उल्टा होता है डेफिडेंस, ठीक है, जिनमें कॉन्फिडेंस की कमी हो। ये आ गया फिर डिस्क्विट, डिस्क्विट का मतलब होता है क्या, बेचैनी होती है, इसका मतलब होता है बेचैनी। अप्रीहेंशन का मतलब होता है शक, आशंका। तो ये भी क्या कोई आदमी बड़ी आशंका से बोला, बड़ी बेचैनी से बोला, बड़ी कॉन्फिडेंस नहीं था, कम कॉन्फिडेंस में उसने भाषण दिया। राइट आंसर इसका, क्योंकि हमें एप्लोम्ब का जो है, एप्लोम्ब का हमें क्या बताना सिनोनिम्स, तो एप्लोम्ब का मतलब होता है कॉन्फिडेंस। उसने अपना स्पीच डिलीवर्ड किया, मतलब अपना स्पीच दिया विथ ग्रेट कॉन्फिडेंस के साथ, बहुत बहुत ही आत्मविश्वास के साथ उसने अपना स्पीच दिया। तो ये आपका राइट आंसर हो गया। तो ये यहाँ पे हम लोगों ने पीजीटी के इंग्लिश का पोर्शन अच्छे से देख लिया है। अभी हमारे लोगों का जो छूट रहा है इंग्लिश का हम सारे देख लेंगे, क्योंकि तेईस चौबीस में बहुत सारे क्वेश्चंस इन जो चार ये आपके जो क्वेश्चंस हुए हैं, पेपर हुए हैं EMRS वालों का, तो वो चारों जो है जिनके तेईस चौबीस को ध्यानपूर्वक पढ़ लें। क्वेश्चन सेम पैटर्न पे पूछे जा रहे हैं और कई कई जो है रिपीट भी हो रहे हैं, कुछ क्वेश्चन रिपीट भी हो जा रहे हैं। तो आपको पूरा आइडिया लग जाएगा कि क्या आपके साथ तेईस चौबीस में क्या आपको मिलने वाला है, क्या आपको आने वाला है।